धरनी ने कहा, प्रभु महादेव, आपके श्री मुख से मैं अनेक प्रकार के तीर्थों का वर्णन सुन चुकी। अब आप मुझे असी कुंड के तीर्थ का प्रसंग सुनाने की कृपा करें। तो भगवान वरा कहते हैं, वसुंधरे, सुमति नाम के एक धार्मिक और विख्यात राजा थे, जिनकी किसी तीर्थ यात्रा प्रसंग में मृत्यु हो गई। अब उसके पुत्र विमति ने राज्य संभाला। इसी बीच एक दिन वहाँ नारद जी पधारे। उन्होंने उनका पाद्य मर्द आदि से स्वागत किया। फिर बातों के प्रसंग में मुनि ने उनसे कहा, राजन, पिता के ऋण को चुका देने पर ही पुत्र धर्म का भागी हो सकता है। ये कहकर नारद मुनि वहीं अंतर ध्यान हो गई। मुनि के चले जाने पर राजा ने अपने मंत्रियों से नारद जी की बात का अर्थ पूछा। मंत्रियों ने कहा, अपनी तीर्थ यात्रा का फल आप महाराज को समर्पण करते हैं तो पिता का ऋण चुक सकता है, क्योंकि उनकी तीर्थ यात्रा अधूरी ही रह गई। नारद जी के कथन का यही आशय था। मंत्रियों की बात सुनकर विमति ने मथुरापुरी में निवास की बात सोची, क्योंकि वहाँ प्राय सभी तीर्थ स्थित हैं। विमति के मथुरा आने पर वहाँ के तीर्थों ने आपस में कहा, इसका सामना करने में हम सभी असमर्थ हैं। अतः उचित है कि जहाँ भगवान वराह विराजते हैं, हम लोग उसी कल्प ग्राम में चलें। इस प्रकार परामर्श करके सभी तीर्थ कल्प ग्राम में चले गए। वराह का रूप धारण कर वहाँ मैं अनंत से निवास करता हूँ। वे सभी मेरे सामने कल्प ग्राम में आए और कहने लगे, भगवान, आप स्वयं श्री हरि हैं। आप अचिंत, अच्युत एवं जगत के शास्ता और सृष्टा हैं। प्रभु आपकी जय हो जय हो। भगवान वरा कहते हैं, वसुधे, जब तीर्थों ने मेरी इस प्रकार स्तुति की, तब मैंने उनसे कहा, तीर्थवरो, तुम्हारा कल्याण हो, तुम मुझसे कोई वर मांग लो। तो तीर्थ कहने लगे, वराह का रूप धारण करने वाले देवेश्वर, यदि आप प्रसन्न हैं तो हमें विपत्ति से अभय प्रदान करने की कृपा कीजिए। इस पर मैं चलकर मथुरापुरी आया और अपने दिव्य अस्सी अर्थात तलवार से विमति का शिरस छेद कर दिया। तलवार की नोक से वहाँ पृथ्वी में एक गड्ढा हो गया, जो एक दिव्य कुंड के रूप में परिवर्तित हो गया और वहीं असी कुंड नाम से प्रसिद्ध हुआ। इसके प्रभाव से सुमति और विमति भी मुक्त हो गए। दक्षिण से उत्तर तक के तीर्थों की जो संख्या मैं पहले कह चुका हूँ, उसकी गणना इस असी कुंड से ही आरंभ करनी उत्तम है। जो मनुष्य द्वादशी के दिन प्रातःकाल सोने से उठते ही असी कुंड में स्नान करता है। उसे यहाँ वराह नारायण, वामन और राघव की स्वर्ण प्रतिमाओं के दिव्य दर्शन होते हैं। इसका दर्शन करने वाला फिर संसार में नहीं आता है। भगवान वरा ने कहा, देवी, अब विश्रांति तीर्थ की महिमा सुनो। पहले उज्जैनी में एक दुराचारी ब्राह्मण रहता था। वह न देवताओं की पूजा करता, न साधु संतों को प्रणाम करता और न तीर्थों में जाकर कभी स्नान ही करता था। मैं मूर्ख प्रातः और सायकाल इन दोनों संध्याओं में भी सोया रहता था। ब्रह्मा जी ने बताया है कि संपूर्ण आश्रमों में गृहस्थ ही उत्तम है। जैसे सभी जंतु पृथ्वी के आश्रित हैं और शिशुओं का जीवन माता पर अवलंबित है, इसी प्रकार संपूर्ण प्राणी वर्ग गृहस्थों पर ही आश्रित हैं। पर वह अधम ब्राह्मण इस आश्रम में भी रहकर सदा चोरी आदि में लगा रहता था। एक बार जब वह रात में चोरी के लिए इधर उधर दौड़ रहा था, उसी समय राजा के सैनिकों ने उसे पकड़ने के लिए ललकारा। इस पर वह तेज़ी से भागता हुआ एक कुएँ में जा गिरा, जहाँ उसकी जीवन लीला ही समाप्त हो गई। और इस प्रकार वह अगले जन्म में एक वन में ब्रह्म राक्षस हुआ। उसका रूप बड़ा भयंकर था। एक समय की बात है कि कार्यवश वहीं एक जन समाज आ गया। उसी में एक ऐसा ब्राह्मण भी था जो रक्षोघ्न मंत्र पढ़कर सबकी रक्षा करता था। अब वह ब्रह्म राक्षस उस ब्राह्मण से आकर कहने लगा, विप्र, तुम्हारे मन में जिस वस्तु की इच्छा हो वह तुम्हें देने के लिए तत्पर हूँ। बहुत दिनों के बाद आज मुझे मन चाहा भोजन प्राप्त हुआ है। विप्र, तुम उठो और यहाँ से अनत्य जाकर कहीं सो जाओ, जिससे भी मैं इन सबको खाकर तृप्त हो जाऊँ। इस पर ब्राह्मण ने कहा, राक्षस, मैं इन्हीं के साथ यहाँ आया हूँ, ये सभी मेरे परिवार ही हैं, अतः मैं इन्हें छोड़ नहीं सकता, तुम यहाँ से चले जाओ। मेरे मंत्र में ऐसी शक्ति है कि उसके प्रभाव से तुम इन पर आँख तक नहीं उठा सकते। अस्तु अब तुम ये बतलाओ कि तुम्हें ये योनि कैसे मिली। इस पर वह राक्षस कहने लगा, विप्र, केवल अनाचार के कारण मेरी ये दुर्गति हुई है। इस प्रकार उस राक्षस ने अपनी सारी बातें यथावत ब्राह्मण के सामने स्पष्ट की। इस पर उस ब्राह्मण ने कहा, राक्षस, तुम अब मित्र की श्रेणी में आगे हो, बोलो मैं तुम्हें क्या दूँ? तो राक्षस कहने लगा, विप्र, यदि मेरे मन में जो बात बसी है वह तुम देना चाहते हो तो दे दो। तुमने मथुरापुरी में विश्रांति तीर्थ में जो स्नान किया है उसका फल मुझे देने की कृपा करो, जिससे मैं मुक्त हो जाऊँ। अब राक्षस के दुख से दुखी होकर वह कृपालु ब्राह्मण बोला, राक्षस, विश्रांति नामक तीर्थ के विषय में तुम्हें जानकारी कैसे प्राप्त हुई और उसका ऐसा नाम क्यों हुआ, इसे बताने की कृपा करो। तो राक्षस बोला, ब्राह्मण, मैं पहले उज्जैनी में निवास करता था।
एक समय की बात है, मैं संयोगवश श्री विष्णु जी के मंदिर में चला गया। उस मंदिर के फाटक पर एक कथा कहने वाले वेद के विद्वान ब्राह्मण बैठते थे, जिनका विश्रांति तीर्थ की महिमा सुनना, सुनाना प्रतिदिन का व्रत था। उस महात्म्य को सुनने से ही मेरे हृदय में भक्ति उदित हो गई। मुझे वहीं ये सुनने का अवसर मिला कि इस तीर्थ का विश्रांति नाम कैसे हुआ है। उन्होंने ही स्पष्ट बतलाया था कि इस स्थान पर संसार के शासक श्री हरि विश्राम करते हैं। उन विशाल भुजा वाले प्रभु को वासुदेव भी कहते हैं। इसलिए ये तीर्थ विश्रांति नाम से विख्यात हुआ है। राक्षस की ये बात सुनकर उस ब्राह्मण ने कहा, राक्षस, उस तीर्थ में एक बार स्नान करने का पुण्य फल मैंने तुम्हें दे दिया। ब्राह्मण के मुख से यह वचन निकलते ही वह राक्षस उस योनि से मुक्त हो गया। मथुरा तथा उसके अवान्तर के तीर्थों के महात्म्य में भगवान वराह कहते हैं, वसुंधरे, भगवान शिव इस मथुरापुरी की निरंतर रक्षा करते हैं। उनके दर्शन मात्र से मथुरा का पुण्य फल सुलभ हो जाता है। बहुत पहले रुद्र ने पूरे एक हज़ार वर्ष तक मेरी कठिन तपस्या की थी। मैंने संतुष्ट होकर कहा, हर, आपके मन में जो भी हो, वह वर मुझसे मांग ले। तो महादेव जी बोले, देवीश, आप सर्वत्र विराजमान हैं। आप मुझे मथुरा में रहने के लिए स्थान देने की कृपा करें। इस पर मैंने कहा, देव, आप मथुरा में क्षेत्रपाल का स्थान ग्रहण करें। मैं ये चाहता हूँ, जो व्यक्ति यहाँ आकर आपका दर्शन नहीं करेगा, उसे कोई सिद्धि प्राप्त नहीं होगी। जिस प्रकार स्वर्ग में इंद्र की अमरावतीपुरी है, वैसे ही जम्बू द्वीप में यह मथुरापुरी है। यद्यपि मथुरा मंडल का विस्तार बीस योजनों का है, पर वहाँ एक एक पैर रखने पर भी अश्वमेघ यज्ञों का फल मिलता है। इस क्षेत्र में साठ करोड़ छह हज़ार तीर्थ हैं। गोवर्धन तथा अक्रूर क्षेत्र ये दो करोड़ तीर्थों के समान हैं। एवं प्रस्कंदन और भांडीर ये छह कुरुक्षेत्रों के समान हैं। सोम तीर्थ, चक्र तीर्थ, अविमुक्त, यमन, तिंदुक और अक्रूर नामक तीर्थों की द्वादश आदित्य संज्ञा है। मथुरा के सभी तीर्थ कुरुक्षेत्र से सौ गुना बढ़कर हैं। इसमें कोई संशय नहीं है। जो मथुरापुरी के इस महात्म्य को समाहित चित्त से पढ़ता या सुनता है, वह परम पद को प्राप्त हो जाता है और अपने मातृ पितृ दोनों पक्षों के 220 पीढ़ियों का उद्धार कर देता है।
मथुरा के सभी स्थानों में भगवान श्री कृष्ण के चरण के चक्र चिन्ह सुशोभित हैं। उन्हीं के मध्य में एक ऐसा भी तीर्थ है जहाँ चक्र का आधा ही चिन्ह दृष्टिगोचर होता है। वहाँ के निवासी मुक्ति पाने के अधिकारी हो जाते हैं। इसमें संशय नहीं है। श्री कृष्ण की क्रीड़ा भूमि के भी दो छोर हैं, एक उत्तर और दूसरा दक्षिण। उन दोनों के मध्य भाग में वे विराजते हैं। आकार में वे द्वितीया के चंद्रमा के समान हैं। जो मनुष्य वहाँ स्नान और दान करता है, उसे वह दिव्य तीर्थ मथुरा क्षेत्र का फल प्रदान करने के लिए सदा उद्यत रहते हैं। यहाँ नियम के अनुसार रहकर जो शुद्ध भोजन करने वाले व्यक्ति स्नान करते हैं, उन्हें अक्षय लोकों की प्राप्ति होती है। इसमें कोई संशय नहीं। दक्षिण कोटि से आरंभ करके उत्तर कोटि पर यात्रा समाप्त करनी चाहिए। वहाँ यज्ञोपवीत के प्रमाण पर भूमि पर जो चलते हैं, उनके द्वारा अनेक कुलों की रक्षा हो जाती है।